आइए हम प्रार्थना करेंगे। प्रेमी परमेश्वर, आपके सन्मुख में शाम के समय आते हैं। आपने सुंदर सा मौका हमारे जीवन में दिया, इसलिए आपका धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। पिछले हफ्ते भर आप हमारे साथ रहे, हर दुख मुसीबत बीमारी एक्सीडेंट से बचा के रखा, धन्यवाद देते प्रभु जी। आज फिर से प्रभु जी आपने हमें इकट्ठा होने के लिए मदद किया, धन्यवाद देते प्रभु जी। जो लोग यहाँ पे उपस्थित हैं उनको आपके हाथों में देते हैं, उनके जीवन को आपके हाथों में देते हैं प्रभु जी। जो लोग रास्ते में हैं उन्हें सुरक्षित रूप से पहुँचने के लिए मदद करिए प्रभु जी। जो लोग हमें YOUTUBE और FACEBOOK में देखते हैं प्रभु जी, होने दे प्रभु जी आज का ये Bible स्टडी प्रभु जी, ये अध्ययन प्रभु जी उनके लिए एक आशीष का कारण होने पाए प्रभु जी। हर एक डिस्टर्बेंसेस को हम कैंसिल करते हैं। पवित्र आत्मा आपका हम स्वागत करते हैं, आप हमारी अगुवाई करिए। छोटी सी विनती आपके बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुन और कबूल कर, आमीन आमीन आमीन। कुछ हफ्ते से हम लोग पवित्र आत्मा के ऊपर में हम लोग Bible स्टडी को देख रहे हैं, अध्ययन को देख रहे हैं, और आज हम पवित्र आत्मा के दानों के ऊपर एक हल्का सा इंट्रो इंट्रोडक्शन देखेंगे। पूरा हम स्टेप बाय स्टेप नहीं देख सकते क्योंकि वो काफ़ी बड़ा टॉपिक है, लेकिन एक इंट्रोडक्शन, पवित्र आत्मा के दान क्या होते हैं और वो कैसे काम करते हैं, वो हम आज देखने पाएंगे। जो लोग बचाए नहीं गए हैं उन लोगों को पवित्र आत्मा उनके पाप और धार्मिकता और न्याय के विषय में निरुत्तर करता है। और जो लोग उसके सुसमाचार पर विश्वास करते हैं वो क्या करता है, पवित्र आत्मा उन्हें पुन पुनर्जीवित करता है और उन्हें मसीह के जैसे बनने में मदद करता है। जब कोई व्यक्ति सुसमाचार के संदेश को स्वीकार करता है और अपने पापों का पश्चाताप करता है और विश्वास करता है कि यीशु मसीह उसके पापों के लिए मरा, तब पवित्र आत्मा उसके जीवन में कार्य करना शुरुआत करता है। हर एक जन जो यहाँ पे बैठे हैं, इंक्लूडिंग मी, अगर हम यहाँ पे कलीसिया में आए हैं, मतलब पवित्र आत्मा ने काम किया है, इसीलिए हमने यीशु मसीह को अपने जीवन में उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार किया है। और जब हम पवित्र आत्मा के बारे में पढ़ते हैं तो पवित्र आत्मा एक विश्वासी के जीवन में कई प्रकार से कार्य करता है। सबसे पहले पवित्र आत्मा सिखाता है। क्या करता है?
सिखाता है, वो हमें निर्देश देता है। जब हम पहला कुरिन्थियों दो उसका तेरह पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है फर्स्ट कुरिन्थियंस टू थर्टीन, वहाँ लिखा है जिनको हम मनुष्य के ज्ञान की सिखाई हुई बातों में नहीं परंतु आत्मा की सिखाई हुई बातों में आत्मिक बातें आत्मिक बातों से मिला मिलाकर सुनाते हैं। कहाँ से मिली है? पवित्र आत्मा की सिखाई हुई बातें। पवित्र आत्मा क्या करता है? वो हमें सिखाता है। बहुत बार जब एक व्यक्ति मसीह में आता है तब उसको कुछ नहीं पता कैसे चलना, कैसे बात करना, लेकिन पवित्र आत्मा उसको धीरे धीरे क्या करता है? सिखाता है, ग्रूम करता है, और वो क्या करता है? उसे एक अच्छा मसीही बनने में मदद करता है। दूसरा, पवित्र आत्मा मार्गदर्शन करता है। क्या करता है? मार्गदर्शन। वो हमें दिशा दिखाता है। जब हम रोमियो आठ उसका चौदह पढ़ते हैं, रोमन्स एट फोर्टीन, वहाँ लिखा है इसीलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं चलते हैं वही परमेश्वर के पुत्र है। मतलब एक मनुष्य दो प्रकार से चल सकता है, या तो अपनी बुद्धि से, जैसा उसका बुद्धि कहता है, अपनी सोच से, या फिर वो आत्मा के अनुसार चल सकता है। तो जब आप पवित्र आत्मा के अनुसार चलने लगते हो तो बहुत सारे चीज़ों में आप देखोगे, आप अपने जीवन में क्या करोगे, आप सक्सेस को देखोगे, आप हारोगे नहीं। क्यों? क्योंकि आप जो करने का सोचते हो वह आपकी ओर से नहीं है, पवित्र आत्मा के ओर से है। हो सकता है कि आप ऐसे ही घर में बैठे हो और ऑल ऑफ अ सडन आपको परमेश्वर का आत्मा एकदम से अगुवाई करता है कि वो व्यक्ति जिसका ऑफिस है उसको कॉल करना। तो आप बस वो सोच जो आया आपने उसको कॉल किया और वहाँ पे उसने बोला मेरे यहाँ एक जॉब वैकेंसी है, आप ज्वाइन कर लो। तो आप जब वो सोच को जो पवित्र आत्मा देता है, जब आप उसको करते हो, तब क्या होता है, हम, क्योंकि वो हमें मार्गदर्शन करता है कैसे हमको चलना है, क्या-क्या डिसीशंस हमें लेना है, वो हमें बताता है। तो जैसे हमारे जीवन में कोई भी बड़ा स्टेप क्यों ना हो, उसके लिए पवित्र आत्मा से पूछना बहुत ज़रूरी है कि प्रभु जी मैं ऐसा ये करना चाहता हूँ, मुझे स्वप्न के द्वारा या लोगों के द्वारा कैसे भी तू मुझे बता कि क्या मैं ये जो करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, ये तेरे ओर से है कि नहीं। और जब आप वैसे करोगे तो पवित्र आत्मा आपको हो सकता है स्वप्न के द्वारा दिखाएगा, या हो सकता है कोई व्यक्ति जिसको आप जानते भी नहीं वो आपको उस बारे में बोलेगा, तब आपको समझेगा कि हाँ परमेश्वर उसके द्वारा बात कर रहा है। तीसरा हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा हमें क्या करता है? भरता है। पवित्र आत्मा हमें अपने आत्मा से भरता है, वो हमें नियंत्रित करता है और हमारे विचारों को में शामिल होता है। जब हम इफिसियों 5:18 पढ़ते हैं, इफिशियंस 5:18 वहाँ लिखा है, दाखरस से मतवाले ना बनो क्योंकि इससे लुचपन होता है, पर आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ। तो पवित्र आत्मा जब हमें भरता है तो वो एक ही बार नहीं भरता, वो हमें भरते जाता है, भरते जाता है और हमारा कटोरा उमड़ता है। तो जो व्यक्ति परमेश्वर के साथ में नहीं चलता और जब वो पहली बार पवित्र आत्मा उसे भरता है, उसके बाद अगर वो परमेश्वर के साथ संगति में नहीं चलेगा तो जो भरा हुआ जो है आत्मा वो कम होने लग जाता है और फिर से वो व्यक्ति दुनिया के अनुसार चलता रहता है। इसीलिए क्या करते हैं कि भरते रहना बहुत ज़रूरी है, आत्मा में भरते रहना हमें बहुत ज़रूरी है। चौथा हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा हमें शक्ति देता है। क्या देता है? शक्ति देता है। वो हमें सक्षमता देता है, कुछ कार्य करने के लिए वो हमें सक्षम बनाता है। जब हम रोमियो 8 उसका 13 पढ़ते हैं, रोमन्स 8:13 वहाँ लिखा है, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे, यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे तो जीवित रहोगे। अगर आप शरीर के अनुसार चलोगे, शरीर के अभिलाषाओं के अनुसार चलोगे तो क्या होगा? आप मरोगे। मरना मतलब यहाँ पे ये नहीं बताता कि जो हम 80 साल के बाद मर रहे हैं, वो तो आप मसीह में रहो, आत्मा में चलो तो भी आप मरोगे। ये दिखाता है अनंत जीवन। या तो जब मरेंगे मतलब नरक में जाके हम हमेशा वहाँ मरेंगे, लेकिन जीवित रहेंगे वो दिखाता है परमेश्वर के साथ हमेशा हमेशा हम वास करेंगे। तो अगर हम शरीर के अनुसार चलेंगे तो हम क्या करेंगे? मरेंगे। लेकिन पवित्र आत्मा क्या करता है? हमें सक्षम बनाता है, हमें शक्ति देता है कि जब हमारे जीवन में कोई प्रलोभन आए, जब हमारे जीवन में कोई टेम्पटेशन आए तब पवित्र आत्मा क्या करता है, हमारी मदद करता है कि हम उसमें से निकल सके। मैं रिसेंटली मेरे एक दोस्त है, वो, वो भी चर्च में आता है, लेकिन अभी उसकी वाइफ प्रेग्नेंट है तो वो नहीं आ सकता, आ, आ पा रहा। तो उसने मेरे को एक मैसेज किया कि देख, स्क्रीनशॉट भेजा और वो स्क्रीनशॉट में लिखा था, एक लड़की ने उसको मैसेज किया था, would you like to have nude sex with me on phone करके। तो उसने एकदम से वो चीज़ मुझे भेजा कि ब्रदर मेरे को ऐसा ऐसा एक मैसेज आया है। तो मैंने बोला क्या करना है तेरे को? तो मैं, मैंने बोला कि तू क्या चाहता है? तो बोला मैंने तो ब्लॉक कर दिया। तो मैंने बोला वेरी गुड। तो मैंने बोला ठीक है ब्लॉक कर दिया, क्या इसके बारे में तेरी पत्नी को पता है? तो उसने बोला हाँ, मैंने पहली चीज़ उसको बताया। तो मैंने बोला I am very proud of you. जब पवित्र आत्मा क्या किया, उसको शक्ति दिया उस प्रलोभन से निकलने के लिए। लेकिन सिर्फ जब हमारे जीवन में टेम्पटेशन आता है तब वो टेम्पटेशन हमें ही अकेले उस, उसको टेम्प्ट होने की ज़रूरत नहीं है। हमें पर परमेश्वर ने जो पार्टनर दिया है उसकी मदद लेना आवश्यक है। जितना आप अपनी पत्नी को बताओगे या आपके जीवन में कुछ होता है आप अपने पति को बताते हो कि देखो वो लड़का ने मेरे को ये मैसेज किया, आप अपने हिसाब से जब कोई चीज़ को सॉल्व करोगे कि ठीक है मैं इसको पर्सनली सॉल्व कर लेती हूँ, इनको बताने की क्या ज़रूरत है या अपनी पत्नी को बताने की क्या ज़रूरत है, वहीं पे शैतान काम करता है। तो जब पवित्र आत्मा आपको शक्ति देता है, साथ में जो आपका परिवार है, आपका कलीसिया है, आपको उनकी मदद लेके हर एक चीज़ को सॉल्व करोगे तो वो जड़ से उखड़ेगा। नहीं तो वो चीज़ आपको क्या करेगा, वो आपको लाइफ लॉन्ग क्या करेगा, ट्रबल करेगा। ऐसे ही बहुत सारे लोग अभी रिसेंट में, जैसे मैंने पहले बताया कि वो लोग डायरेक्ट वीडियो कॉल करते हैं। अगर आपके नंबर पे कोई अननोन नंबर से वीडियो कॉल आता है तो आपको कभी नहीं उठाना है, ख़ास तौर से पासबानों के लिए। तो क्या होता है कि बहुत सारे पासबानों के साथ ऐसा हुआ, उनको वीडियो कॉल आया और उन्होंने उठाया और सामने में जो व्यक्ति था वो बिना कपड़े के था और ये पास्टर का फ़ोटो आ गया, उसने उसका स्क्रीनशॉट ले लिया और फिर पासबान को बोला मैं तेरे FACEBOOK में अपलोड कर दूंगा, तेरे को टैग कर दूंगा, मेरे को इतना इतना पैसा दे। कहने का मतलब है समझदारी। हम जो पर मसीह में हैं, हमें हर एक चीज़ फूक फूक के करना है ताकि कोई भी तरीके से शैतान हमारे जीवन को, हमारे परिवार को, हमारे सेवकाई को खराब ना कर सके। तो पवित्र आत्मा क्या करता है, हमें शक्ति देता है ताकि हम गलती ना करें, गलतियां होगी फिर भी तो हमें क्या करना है? माफ़ी मांगना है और कोशिश करना है कि उसमें से निकलना है। जब हम दूसरा एक हम कार्य देखते पवित्र आत्मा का कि पवित्र आत्मा फल उत्पन्न करता है, वो हमारे चरित्र को स्थापित करता है और हमारे विचारों को और अच्छा बनाता है। जब हम गलातियों पाँच उसका बाईस से तेईस पढ़ते हैं, वहाँ पे हम देखते हैं आत्मा के फल। वहाँ हम देखते हैं क्या लिखा है, पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता, संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरुद्ध में कोई भी व्यवस्था नहीं है। तो जब पवित्र आत्मा हमारे अंदर आता है तब ये फलों को लोग हमारे जीवन में देखते हैं। अगर ये फल नहीं है और आप बोल रहे हैं मैं पवित्र आत्मा में भरा हुआ हूँ, मेरे में बहुत दान वरदान है, कोई फ़ायदा नहीं। आप में फल होना बहुत ज़रूरी है। जब हम स्वर्ग जाएंगे तो स्वर्ग हमारे दानों के वजह से हम नहीं जाएंगे कि मैं भविष्यवक्ता था, मैं प्रेरित था, मैं पासबान था। नहीं, हमारे फल निश्चित करेंगे कि हम स्वर्ग में जाएंगे कि नहीं जाएंगे। तो जब आपका दोस्त, आपकी पत्नी, आपका परिवार का कोई सदस्य, कलीसिया आपको ठेस पहुंचाता है, आपको क्या करना है? प्रेम करना है। आपको आनंद में जीना है, आपको शांति में जीना है, धीरज दिखाना है, कृपा दिखाना है, भलाई दिखाना है, विश्वास दिखाना है, नम्रता दिखाना है और सबसे इम्पॉर्टेंट है संयम। अगर आप में संयम नहीं है तो आप लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। आपको कोई भी चीज़ को अपने जीवन में देखना है उसके लिए संयम चाहिए। आप बीज बोओगे, आम की गुठली को लगाओगे, एक हफ्ते में उसमें पौधा आ जाएगा। अब आप बोलोगे नहीं अभी के अभी मेरे को दो हफ्ते में तू आम दे, ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों? संयम। बहुत बार बाप आम का पेड़ लगाता है, बेटा खाता है। तो वो संयम होना हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास संयम नहीं है आप अच्छी सेवकाई नहीं कर सकते। अगर आप में संयम नहीं है आप एक अच्छा परिवार नहीं चला सकते। अगर आप में संयम नहीं है तो आप अच्छा जॉब, बिजनेस कुछ भी नहीं कर सकते। हमने सबने वो कहानी सुना है, सोने की अंडा देने वाली मुर्गी। कितने लोगों ने सुना है? वो रोज एक देती थी, उसमें संयम नहीं था।
उसको एक ही दिन में सौ चाहिए था और उसने मुर्गी को भी काट दिया, वो अंडा भी चला गया। तो हमारे जीवन में संयम है तब हम हमारे जीवन में बहुत आगे तक जा सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा जो है फल तो उत्पन्न करता है, साथ में पवित्र आत्मा दानों को भी देता है। जब हम पहला कुरिन्थियों बारह उसका एक से ग्यारह पढ़ते हैं, फर्स्ट कुरिन्थियंस ट्वेल्व वन टू इलेवन वहाँ लिखा है, हे भाइयों, मैं नहीं चाहता चाहता कि तुम आत्मिक वरदानों के विषय में अज्ञात रहो। तुम जानते हो कि जब तुम अन्य जाति थे तो गूँगी मूर्तों के पीछे जैसे चलाए जाते थे वैसे चलते थे। इसलिए मैं तुम्हें चुनौती देता हूँ कि जो कोई परमेश्वर की आत्मा की अगुवाई से बोलता है वह नहीं कहता कि यीशु श्रापित है, और ना कोई पवित्र आत्मा के बिना कह सकता है कि यीशु प्रभु है। वरदान तो कई प्रकार के हैं, परंतु वरदान एक ही है, और सेवा भी कई प्रकार की है, परंतु प्रभु एक ही है। और प्रभावशाली कार्य कई कई प्रकार के हैं, परंतु परमेश्वर एक ही है, और सब में हर प्रकार का प्रभाव उत्पन्न करता है। किंतु सबके लाभ पहुंचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है, क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें दी जाती है और दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ज्ञान की बातें, और किसी को उसी आत्मा से विश्वास, और किसी को उसी आत्मा उसी किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वरदान दिया जाता है। फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ति, और किसी को भविष्यवाणी की, और किसी को आत्माओं की परख, और किसी को अनेक प्रकार की भाषा, और किसी को भाषाओं का अर्थ बताना। परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य वही एक आत्मा करवाता है, और जिसे जो चाहता है वो बांट देता है। तो यहाँ पे हमने विभिन्न प्रकार के आत्माओं के दान को देखा, और क्या लिखा है कि जिसे जो चाहता है, ग्यारहवां वचन, वो बांट देता है। तो पवित्र आत्मा क्या करता है? हमें उसके दानों से भरता है। लेकिन वो क्यों हमें अपने दानों से भरता है, वो सवाल है। पवित्र आत्मा इसीलिए हमें अपने दानों से भरता है ताकि हम मसीही मसीह के शरीर में एक उपयोगी सेवा करने की क्षमता प्रदान करें।
मतलब जो हमारे मसीह भाई बहन हैं हम उनकी मदद कर सके। और प्रत्येक विश्वासी को पवित्र आत्मा अपना दान देता है। ऐसा नहीं है, ऐसा कोई भी विश्वासी नहीं है बोल सकता मुझमें कोई दान नहीं है। हर विश्वासी में कोई ना कोई दान है, लेकिन क्योंकि वो उसके प्रति सेंसिटिव नहीं है, उसको समझ नहीं है कि वो अपने दान को किस तरह पॉलिश कर सके और उभार सके, इसीलिए वो उसमें चल नहीं पाता। जैसे हमने बारह का सात पढ़ते वहाँ लिखा है, किंतु सबके लाभ पहुँचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है। ऐसा नहीं लिखा है सिर्फ पासबान को, ऐसा नहीं लिखा है सिर्फ एल्डर्स को, बिशप को, अपोस्टल को, ऐसा नहीं। हर एक को पवित्र आत्मा का प्रकाश दिया जाता है। और जैसे अठारहवां में वचन में पढ़ते हैं, बारह उसका अठारह वहाँ लिखा है, परंतु सचमुच परमेश्वर ने अंगों को अपनी इच्छा के अनुसार एक एक करके देह में रखा है। तो हम सबको परमेश्वर ने क्या रखा है? चुन के रखा है, अपने कार्य के लिए रखा है। लेकिन जो दान है वो तीन जगह में बताए गए हैं। रोमियो बारह उसका छः से आठ, पहला कुरिन्थियों बारह आठ से दस और अट्ठाईस से तीस और इफिसियों चार से ग्यारह। हम बहुत बार सिर्फ कुरिन्थियों को पढ़ते हैं, लेकिन हमको ये तीनों को समझना बहुत ज़रूरी है। जब हम रोमियो बारह छः से आठ पढ़ते हैं, वहाँ पे हम देखते हैं रोमियो बारह छः से आठ क्या लिखा है, और जबकि उस अनुग्रह के अनुसार जो हमें दिया गया है, हमें भिन्न भिन्न वरदान मिले हैं, और जिसको भविष्यवाणी का दान मिलता है, मिलता हो, वह विश्वास के परिणाम के अनुसार भविष्यवाणी करे। यदि सेवा करने का दान मिला हो तो सेवा में लगे रहे, यदि सिखाने वाला हो तो सिखाने में लगा रहे, और जो उपदेशक हो वे उपदेशक उपदेश देने में लगा रहे। दान देने वाला उदारता से दे, जो अगुवाई करे वे उत्साह से करे, और जो दया करे वे हर्ष से करे। तो यहाँ पे भी हम विभिन्न प्रकार के दानों को देखते हैं। जब हम इफिसियों चार उसका ग्यारह पढ़ते हैं, इफिसियों चार उसका ग्यारह, वहाँ लिखा है, और उनने कितनों को भविष्यवक्ता नियुक्त करके और कितनों को सुसमाचार सुनाने वाले नियुक्त करके और कितनों को रखवाले और उपदेशक नियुक्त करके दे दिया। तो यहाँ पे भी हम देखते हैं पवित्र आत्मा के कुछ दानों को। जब हम पहला कुरिन्थियों बारह उसका अट्ठाईस और तीस जब हम पढ़ते हैं, पहले का हम पढ़ चुके हैं आठ से ग्यारह, वहाँ पे हम देखते हैं अट्ठाईस से तीस, वहाँ लिखा है, और परमेश्वर ने कलीसिया में अलग-अलग व्यक्ति नियुक्त किए हैं, प्रथम प्रेरित, दूसरे भविष्यवक्ता, तीसरे शिक्षक, फिर सामर्थ के काम करने वाले, फिर चंगा करने वाले और उपकार करने वाले और प्रधान और नाना प्रकार की भाषा बोलने वाले। क्या सब प्रेरित हैं? क्या सब भविष्यवक्ता हैं? क्या सब उपदेशक हैं? क्या सब सामर्थ के काम करने वाले हैं? क्या सबको चंगा करने का वरदान मिला है? क्या सब नाना प्रकार की भाषा बोलते हैं? तो यहाँ पे भी हम देखते हैं पवित्र आत्मा के द्वारा दिए गए दान, लेकिन ये अलग है। अभी कुछ समय में आपको वो चीज़ समझ में आएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि अलग-अलग जगह में पवित्र आत्मा के दानों को वचन में हम देख सकते हैं। और जो पहली कलीसिया थी, जो यीशु मसीह के स्वर्ग जाने के बाद इस पृथ्वी में थी, वो आत्मिक दानों को बहुत महत्वपूर्ण देती थी। आज जब कलीसिया में कोई व्यक्ति बपतिस्मा लेता है, लोग सिर्फ नॉर्मल प्रार्थना करते हैं और उनको छोड़ देते हैं। लेकिन जो पहली कलीसिया थी यीशु मसीह के जाने के बाद, वो सबसे पहले उनको पवित्र आत्मा के दानों से भरने के लिए प्रोत्साहित करती थी। और पौलुस भी तीमुथियुस को लिखता है कि शहर के प्राचीनों को नियुक्त करने के लिए। और बाद में हम देखते हैं कि जब हम पहला तीमुथियुस चार उसका चौदह पढ़ते हैं, वहाँ पे हम देखते हैं कि ये दान कैसे उनको मिलते थे। क्या लिखा है? पौलुस तिमोथी को बोलता है, उस वरदान के प्रति जो तुझ में है और भविष्यवाणी के द्वारा प्राचीनों के हाथ रखते समय तुझे मिला, निश्चित निश्चिंत मत रह। कैसे मिला? भविष्यवाणी के द्वारा प्राचीनों के द्वारा हाथ रखने से। तो बहुत बार दान कैसे मिलते हैं? जो दान मुझमें है वो दान अगर मैं किसी और को देना चाहता हूँ तो मैं विश्वास में वो दान उस व्यक्ति सर पे हाथ रख के विश्वास में मैं उसको वो देता हूँ, और अगर वो व्यक्ति उसको एक्सेप्ट करता है, उसके अनुसार वो चलता है, तब उसको वो दान मिलता है। वैसे ही दूसरा तीमुथियुस एक उसका छः में देख सकते हैं।
सेकेंड तिमोथी वन सिक्स उसमें लिखा है, इसी कारण मैं तुम्हें सुधि दिलाता हूँ कि तू परमेश्वर के उस वरदान को जो मेरे हाथ रखने के द्वारा तुझे मिला है प्रज्वलित कर दे। मतलब जो दान उसको हाथ रखने से मिला उसे क्या कर, और चमकाना है। तो दान मिल जाएगा आपको, लेकिन उसको और इन्हेंस करना आपकी जिम्मेदारी है। तो यहाँ पे हमने कुछ देखा पवित्र आत्मा के दानों के बारे में। अब हमें समझना है कि पवित्र आत्मा का ध्यान, पवित्र आत्मा का दान क्या होता है। सबसे पहले समझने की बात है कि एक आध्यात्मिक दान एक प्राकृतिक प्रतिभा के समान नहीं है। मतलब एक स्पिरिचुअल गिफ्ट जो है वो नेचुरल टैलेंट नहीं है। मतलब एक प्रातिम प्राकृतिक प्रतिभा मतलब नेचुर नेचुरल टैलेंट। नेचुरल टैलेंट मतलब क्या होता है? वो प्रतिभा जो आपको हेरिडिटरी मिलती है। एक कोई या तो आपने अध्ययन करके, मेहनत करके आपने उसको विकसित किया है। जैसे आप खाना नहीं बनाते थे, बना सकते थे, आपने प्रैक्टिस कर करके क्या किया, अच्छे से खाना बनाना सीखा। या आप गिटार नहीं बजा सकते थे, प्रैक्टिस कर करके आपने गिटार बजाना सीखा। तो वो क्या है? वो दान नहीं है, वो टैलेंट है। पवित्र आत्मा का दान और टैलेंट को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे कोई व्यक्ति बहुत अच्छे से गाता है क्योंकि उसने क्लासिकल सीखा है, या कोई व्यक्ति बहुत अच्छा पत्र लिखता है, लेटर्स लिखते हैं कुछ लोग, कुछ लोग हैं बहुत ब्यूटीफुल ड्राइंग बनाते हैं, और कुछ लोग हैं जो कठिन कठिन भाषाओं को सीखते हैं। कुछ लोगों का हॉबी रहता है कि उनको स्पेनिश सीखना है, चाइनीज़ सीखना है। ये क्या है? ये टैलेंट है। इसको आप पवित्र आत्मा का दान नहीं बोल सकते। ये परमेश्वर के ओर से दिया हुआ टैलेंट है जो परमेश्वर आपको उभारने में मदद करता है। लेकिन पवित्र आत्मा का दान कब बोला जाता है? ऐसे मैं बहुत लोगों से लाइफ में मिला हूँ जिनको कीबोर्ड का ए बी सी डी नहीं पता, जिनको इंस्ट्रूमेंट का ए बी सी डी नहीं पता, लेकिन जब पवित्र आत्मा उन पे उतरता है वो ऑटोमेटिकली वो वो चीज़ बजाने लग जाते हैं।
और ऑटोमेटिकली उनको पवित्र आत्मा क्या करता है, वो गुण देता है। तो वो क्या है, उसे बोलते हैं पवित्र आत्मा का दान। तो चाहे हमें पवित्र आत्मा की ओर से दान मिले या हमें खुद का टैलेंट है हम में, हमें क्या करना है, हमें उसे परमेश्वर के लिए उपयोग में लाना है। कंफ्यूज नहीं होना है। कोई व्यक्ति है जो बहुत अच्छा घर बनाता है, वो परमेश्वर ने उसको टैलेंट दिया है, वो गिफ्ट नहीं है। गिफ्ट अलग होता है, टैलेंट अलग होता है। जब आप इस चीज़ को समझोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि आप में क्या है, क्योंकि ये पूरा स्टडी के बाद आपको समझ में आएगा आप में क्या है। यही मेरा उद्देश्य है कि आप समझो आप में गिफ्ट है या टैलेंट है। दूसरा, प्राकृतिक प्रतिभा और आत्मिक दान एक समान नहीं है, लेकिन वो परस्पर जुड़े हुए हैं। कहने का मतलब है परमेश्वर कभी-कभी हमारे नेचुरल टैलेंट को हमारे आत्मिक वरदानों को बढ़ाने में उपयोग में लाता है। अब आप पूछेंगे ये कैसे? एक व्यक्ति था जो मसीह में आने के पहले बहुत अच्छा सेल्समैन था। उसको बहुत बचपन से उसके अंदर वो क्वालिटी था कि वो कि कोई भी चीज़ है वो लोगों को बहुत जल्दी से क्या कर सकता है, कन्विंस कर सकता है। कुछ भी देंगे वो उसको बेच के दिखा देगा। तो लेकिन जब वो व्यक्ति का वो टैलेंट था, लेकिन जब वो मसीह में आया, वही टैलेंट को मसीह ने क्या किया, आत्मा जीतने के लिए उपयोग में लाया। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि वो प्रतिभा को परमेश्वर ने आत्मिक दान के रूप में स्वीकार किया। ये दोनों अलग हैं लेकिन साथ में जुड़े हुए हैं। तो ये समझना है कि आपका पर्सनल टैलेंट और स्पिरिचुअल गिफ्ट हालांकि अलग है, लेकिन परमेश्वर आपके पर्सनल टैलेंट को यूज़ कर सकता है आपके आत्मिक दानों को बढ़ाने के लिए। अगर आप डरते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आप क्या नहीं कर सकते, लेकिन पवित्र आत्मा आपको क्या करता है, बल और सामर्थ देता है। तीसरा चीज, एक आत्मिक वरदान नए नियम के कार्यालय के समान नहीं है। मतलब जो न्यू टेस्टामेंट ऑफिस है, ये अब बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ये अलग है। मतलब एक कार्यालय बोले तो, एक ऑफिस बोले तो कोई शिक्षक होता है, कोई बहुत बड़ा शिक्षक है, कोई बिशप है, कोई पासबान है, कोई एल्डर है, वो क्या है, ऑफिस है।
लेकिन जब ये कार्यालय के अंडर में कुछ काम होता है उसको बोलते हैं गिफ्ट्स, उसको बोलते हैं दान। तो ऑफिस अलग होता है और दान अलग होता है। मतलब कि कार्यालय जो है वो एक व्यक्ति को संदर्भित करता है, समूह को नहीं। मतलब जैसे मैं पासबान हूं तो मैं एक ऑफिस हूं, वो मुझे संदर्भित करेगा, आप सबको नहीं। लेकिन जो सेवा है वो प्रत्येक व्यक्ति को संबोधित करता है, नॉर्मल व्यक्तियों को वो संदर्भित करता है। जैसे नए नियम के कुछ अंशों में कार्यालय और दानों को एक साथ में मिला दिया गया है, लेकिन वो एक दूसरे के उपयोग से अलग है। कहने का मतलब है इफिसियों 4:11 में भविष्यवक्ता की बात होती है, लेकिन वहीं पे रोमियो 12 और पहला कुरिन्थियों 12 में भविष्यवाणी की। भविष्यवक्ता अलग है, भविष्यवाणी अलग है। तो भविष्यवक्ता क्या हुआ? वो एक ऑफिस है, और भविष्यवाणी जो है वो एक दान है। तो कोई भी व्यक्ति जो खड़े होकर भविष्यवाणी कर रहा है, जरूरी नहीं है कि वो भविष्यवक्ता है, क्योंकि वो उस दान में ऑपरेट कर रहा है। लेकिन जिसका वो ऑफिस है वो ही उसको अपने आप को भविष्यवक्ता बोल सकता है। कहने का मतलब है जब आपने मसीह को अपनाया, आप में दान है। अब आप अगर कोई बीमार के पास जाओगे, आप उसके ऊपर हाथ रख के प्रार्थना करोगे, वो चंगा हो जाएगा। वहां पे क्या हुआ? आपके अंदर जो चंगाई का गिफ्ट था वो एक्टिवेट हुआ और उसने उस व्यक्ति को चंगा किया। तो आप ये नहीं बोल सकते कि मैं हीलर हो गया। वहीं पे आप कहीं गांव में जाओगे, कोई व्यक्ति चल नहीं सकता, आपने जाके प्रेयर किया, वो चलने लगा, वहां पे मिरेकल हो गया, वो चमत्कार है। चंगाई और चमत्कार अलग-अलग हैं। तब ये नहीं बोल सकते कि मैं एकदम से मिरेकल वर्कर हो गया। वो दान है, वो अलग-अलग जगह में क्या होगा, लोगों के समूह के अनुसार एक्टिवेट होता है। मैं कुछ-कुछ कलीसिया में जाता हूँ तो वहाँ पे मैं वचन भी बोल नहीं पाता, कुछ भी नहीं कर पाता, सिर्फ वहाँ पे प्रोफेसीज निकलेगा, भविष्यवाणियाँ ही निकलेगी।
लेकिन वहीं पे मैं जब दूसरे जगह जाता हूँ, मैं कितना भी कोशिश कर लूँ, मैं भविष्यवाणी नहीं कर सकता, वहाँ पे सिर्फ वचन ही बोल पाता हूँ। और कहीं-कहीं जाऊँगा तो सिर्फ वहाँ पे प्रार्थना जो बीमार है उनके लिए। तो हर एक जगह में वो आत्मा अपने दानों को क्या करता है, यूज करता है। तो किसी का ऑफिस और दान में बहुत फर्क है। चौथा, एक स्पिरिचुअल गिफ्ट जो है वो चर्च मिनिस्ट्री नहीं है। मतलब आध्यात्मिक दान जो है वो चर्च सेवकाई के समान नहीं है। मतलब बहुत लोगों को लगता है कि अगर उनमें कोई दान है तो वो कलीसिया को चला सकते हैं, वैसा नहीं है। दान अलग है और चर्च की सेवकाई अलग है। उदाहरण के लिए, अगर एक व्यक्ति को शिक्षण का दान है, एक व्यक्ति को सिखाने का दान है, तो वो बहुत अच्छे से संडे स्कूल सिखा सकता है, लोगों को मीटिंग में प्रार्थना समय में नेतृत्व कर सकता है, वो अच्छे पाठों को बता सकता है, कहानियाँ बता सकता है, छोटे-छोटे समूह में वो बाइबल अध्ययन ले सकता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि उसका ऑफिस क्या है, शिक्षा का, वो सिखाता है। लेकिन संडे स्कूल, छोटे-छोटे मीटिंग, ये क्या है, उसकी सेवकाई है। तो अपनी सेवकाई को ये मत नहीं समझना है कि ये कलीसिया है। हमें कलीसिया अलग है और सेवकाई अलग है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। पांचवा, एक आध्यात्मिक दान आत्मा के फल के समान नहीं है। मतलब पवित्र आत्मा का दान पवित्र आत्मा का फल नहीं है। मतलब दान जो है वो सेवा के संबंध में है। बहुत ज़रूरी है समझना। अगर मुझे भविष्यवाणी का दान है तो वो सेवा करना है आपके लिए, मतलब कलीसिया की उन्नति के लिए। पौलुस बोलता है मैं तुम सबसे ज़्यादा अन्य भाषा में बात करता हूँ, लेकिन प्रार्थना करो या इच्छा रखो कि तुम भविष्यवाणी कर सको ताकि कलीसिया की उन्नति हो। तो जो दान है वो सेवा के लिए है, लेकिन फल हमारा चरित्र को बताता है। ये बहुत ज़रूरी है। आप ऐसे लोगों को मिल सकते हो जो दान में बेस्ट, लेकिन जब आप उनके चरित्र को देखोगे तो रोड साइड में जो रिक्शा चलाने वाला आदमी है उसकी चरित्र उससे बहुत अच्छे हैं।
इसीलिए हमें दान पे फोकस, दान के लिए इच्छुक होना चाहिए, लेकिन हमारा जो मेन फोकस क्या होना चाहिए? हमें अपना चरित्र को बनाना है, हमें फल को उत्पन्न करना है। दान बताता है कि एक व्यक्ति के पास क्या है और एक फल बताता है कि व्यक्ति क्या है। मेरे पास दान है, लोग मुझे देखेंगे, बोलेंगे हाँ इनके भविष्यवाणी करते हैं, वो बताएगा, लेकिन मेरा फल बताएगा मैं कौन हूँ। आपका फल बताएगा आप कौन है। तो ये दिखाता है कि हम मसीह में है कि नहीं। और बहुत इंपॉर्टेंट, जब हम पहला तिमोथी तीन उसका एक से चार पढ़ते हैं, वहाँ पे हम देखते हैं कि एक एल्डर होने की योग्यता क्या है। एक कलीसिया में अगर हम एल्डर को नियुक्त करते हैं, उसकी योग्यता क्या है। क्या लिखा है? ये बात सत्य है कि जो अध्यक्ष होना चाहता है तो वह भले काम की इच्छा करता है। सो चाहिए कि अध्यक्ष निर्दोष और एक ही पत्नी का पति, संयमी, सुशील, सभ्य, पहुनाई करने वाला और सिखाने में निपुण हो, पियक्कड़ या मारपीट करने वाला ना हो, वरन कोमल हो और ना झगड़ालू और ना लोभी हो, अपने घर का अच्छा प्रबंध करता हो और लड़के बालों को सारी गंभीरता से अधीन रखता हो। ये है एक एल्डर का लिस्ट। इसमें हम देखते हैं कि दान नहीं दिखते, यहाँ पे फल दिख रहे हैं। पौलुस ये नहीं बोलता उसके अंदर भविष्यवाणी का दान होना चाहिए, उसके अंदर चंगाई का दान होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे पौलुस तीमुथियुस को क्या बोल रहा है? उसके अंदर चरित्र होना चाहिए। तो हमारे जीवन में हमारी इच्छा होनी चाहिए कि मैं फल लाने वाला मसीही बन सकूं। तो ये हमने देखा पवित्र आत्मा के दानों के बारे में। अब कुछ हम देखेंगे कि पवित्र आत्मा के दानों की श्रेणी को, वो अलग-अलग प्रकार से हैं। जो हमने टोटल जो देखा तीन जगह में पवित्र आत्मा के दानों को, वो तीन श्रेणी में हम उसको कर सकते हैं। जैसे कि उसमें से जब हम रोमियो बारह पढ़ते हैं तो वहाँ पे सात खोलने की ज़रूरत नहीं, वहाँ पे सात दानों को देखते हैं। पहला कुरिन्थियों बारह में तेरह दानों को देखते हैं और इफिसियों चार में हम पांच दानों को देखते हैं। टोटल मिला के होते हैं पच्चीस दान। लेकिन तीनों जगह में कुछ कुछ दान रिपीटेड है, तो अगर जो रिपीटेशन को हम हटा देते हैं तो टोटल दान जो बचते हैं वो है अट्ठारह दान।
तो ये 18 दान भी तीन इसमें अलग-अलग हम कर सकते हैं। मतलब ये 18 दान में से 8 दान जो है वो बोलने वाले दान हैं, वो दान बोलने से रिलेटेड है। 6 दान जो है वो सेवा से रिलेटेड है और 4 दान जो है वो चिन्ह से रिलेटेड है। पहला 8 बोलने से, 6 सेवा से और 4 चिन्ह से। वो हम जल्दी में हम देखेंगे। पहले हम देखेंगे 8 बोलने वाले दानों को। बस मेरे को ध्यान से सुनिए, मैं जल्दी से बताता हूँ। पहला है प्रेरितत्व, अपोस्टलशिप। ये उपहार जो दिया जाता है व्यक्ति को, ये दान किसी व्यक्ति को दिया जाता है और ये दान एक व्यक्ति को सक्षम बनाता है कि वो व्यक्ति क्या करे, अपने घर को छोड़ के, अपने समूह को छोड़ के दूसरे जगह में जाए, वहाँ पे जाके वो सुसमाचार सुनाए और कलीसिया की स्थापना करे। उसको बोलते हैं प्रेरित। जिसके, जिसमें प्रेरित का दान है वो वो कार्य करेगा। दूसरा जो बोलने से रिलेटेड है वो है भविष्यवाणी। ये जो दान जिसको मिलता है वो क्या करता है कि परमेश्वर के वचन को स्पष्टता के साथ घोषित करता है ताकि जो मसीही लोग हैं उसको अपने जीवन में लागू कर सके और जो क्षमता के साथ परमेश्वर ने उन्हें चुना है उसमें वो अपने जीवन में उन्नति कर पाए। तीसरा है इंजीलवाद। इंजीलवाद मतलब इवेंजलिस्ट, मतलब ये व्यक्ति जिसको में इंजीलवाद का दान होता है वो क्या करता है, अलग-अलग जगह जाता है और यीशु मसीह के बारे में लोगों को बताता है। फिर उसके बाद एक दान है चरवाहा, जो कि मैं, मैं भी उसमें आता हूँ। ये वो लोग हैं जो लो, जो मसीही लोगों को क्या करते हैं, दिशा दिखाते हैं, आपको समझाते हैं, सिखाते हैं, और ताकि आप गलत रिश्तों में, गलत तरीकों में आप लड़खड़ाए ना, बल्कि अधिक से अधिक अपने जीवन में आप जयवंत को प्राप्त कर सको। उसके बाद हम देखते हैं शिक्षा। तो शिक्षा जो है वो जो दान दिया जाता है वो व्यक्ति रहता है जो आपको परमेश्वर के वचनों से सिखाता है और ताकि आप अच्छे तरीके से मसीह जीवन को जी पाए। उसके बाद आता है उद्योधन। उद्योधन बोले तो इंग्लिश में एग्जॉर्टेशन को बोलते हैं। एग्जॉर्टेशन मतलब जो कमज़ोर लोग हैं उनको मजबूत बनाना।
जो पाप में है उनको उसमें से निकाल कर उन्हें खड़ा करना, जो लोग परेशान है उन्हें प्रोत्साहित करना और उन्हें मसीह में बढ़ाना। मतलब अगर जब आप कुछ गलत करते हो और मैं आपको बोलता हूँ ब्रदर आप गलत कर रहे हो, मैं आपको एग्जॉर्ट कर रहा हूँ, मैं आपकी गलती दिखा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, तो वो भी एक प्रकार का दान है। आप देखे होंगे कुछ कुछ लोग जब भी उनसे बात करो तो वो बोलेंगे तू ना ये जो कर रही है ना वो गलत कर रही है, ये जो तू कर रहा है वो गलत कर रहा है। आप बोलोगे यार इसमें बस कमियां ही निकालना है इसका, लेकिन उसमें वो दान है एग्जॉर्टेशन का कि जो आपको जब देखेगा तो आपके अंदर की कमियां दिखेगी। और मोस्टली ये दान by God grace inbuilt wives में होता है कि वो, और वो अच्छा दान है, वो हम, हम पतियों को वो और अच्छा व्यक्ति, एक अच्छा पति, एक अच्छा पिता, एक अच्छा बेटा बनने में वो क्या करती है, मदद करती है। उसके बाद एक दान आते हैं ज्ञान का वचन। ज्ञान का वचन बोले तो जिसमें ये दान रहता है वो परमेश्वर के वचन की गहरी सच्चाई को समझ पाता है और वो दूसरों को सिखाता है। जब नॉर्मली एक व्यक्ति बोलेगा यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कोई घटी नहीं होगी, आप बोलेंगे हाँ यहोवा मेरा चरवाहा है। लेकिन जब आपके पास में वो ज्ञान का वचन है, ज्ञान का आत्मा है, तब वही वचन में परमेश्वर आपको इतना डीप सोच देगा कि जो आपने कभी सोचा नहीं। तब आप बोल सकते हो कि आप में क्या है, वर्ड ऑफ नॉलेज, ज्ञान का वरदान है। और आखिरी जो मुंह से बोलने वाले वचनों दान का है, बुद्धि का वचन, वर्ड ऑफ विजडम। बुद्धि का वचन जो दान होता है कि कठिन परिस्थिति में या जटिल समस्याओं के लिए परमेश्वर के सिद्धांतों को लागू करने की विशेष क्षमता। मतलब जिसमें यह दान है वर्ड ऑफ विजडम, या जिसके अंदर बुद्धि का वचन है, जब सामने वाला व्यक्ति आके बोलेगा ऐसा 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 प्रॉब्लम है, वो सुनेगा, इमीडिएटली बोलेगा आप ऐसा ऐसा कर लो, क्योंकि उसमें वो दान है बुद्धि का कि वो जब किसी के प्रॉब्लम को देखता है या देखती है तो उसको सॉल्यूशन पवित्र आत्मा देता है। तो ये आठ दान है जो हम देखते हैं बोलने वाले। अब हम देखेंगे छह दान जो सेवा से रिलेटेड है। पहला, हेल्प, मदद करना, मतलब चर्च में सेवा के लिए आना, एक दूसरे की मदद करना और अपने कर्तव्यों का क्या करना, प्रभावी ढंग से पूर्ति करना। मतलब जब आप कलीसिया में आते हो, जब आप मसीह में हो, तो आपके नॉर्मल जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है कलीसिया के प्रति या मसीही भाई बहन के प्रति, किसी भाई का टायर पंचर हो गया, वो आपको बुलाता है, भाई मेरा टायर पंचर हो गया या मेरा गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो गया, कितना भी इंपॉर्टेंट काम क्यों ना हो, आप क्या करोगे, कोशिश करोगे आप जाओ, आप नहीं जा पाए, आप हॉस्पिटल में हो, इंपॉर्टेंट कुछ है, आप किसी और को करोगे, वो मदद करना। तो वो एक सेवा के ध्यान से करना है, सेवा को मन में रख के करना है। अगर जो लोग यहाँ पे दो बजे आके ये पूरा सेट लगाते हैं, वो क्यों क्यों करते हैं? सेवा, कि मैं आके यहाँ पे ये तैयार करूँगा तो लोग अच्छे से बैठ सकते हैं। वो लोग भी घर में बैठ सकते थे, जब सब आएंगे तो एक साथ करेंगे, ऐसा नहीं। उनके अंदर वो दान है, इसीलिए वो समय पे पहले आना है, वो खुद आते हैं, खुद करते हैं, वो सेवा का दान है। दूसरा, देना, मतलब पैसा ईमानदारी से कमाना और फिर ज़रूरतमंदों को राहत देने के लिए इसका बुद्धिमानी से उपयोग करना। एक दान है उदारता से देना। तो ये लोगों को, स्पेसिफिक लोगों को परमेश्वर ये दान देता है कि जब परमेश्वर उनके जीवन में आशीष देता है, तब उनके नज़र में जो परमेश्वर लोगों को लाता है जिनके जीवन में कमी है, घटी है, तब वो क्या करते हैं, उनके उसमें से जितना बन पड़ता है वो उनकी मदद करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि ये दान सिर्फ जिनके पास करोड़ है या जिनके पास लाख है वही कर सकते हैं, नहीं। हो सकता है आप सिर्फ हज़ार रुपये कमाते हो, फिर भी आपके अंदर ये दान हो सकता है। हो सकता है आप दस किलो चावल नहीं लेके दे पाओगे, लेकिन आप एक किलो कर पाओगे। तो ये नहीं सोचना कि दान के लिए मेरे को एफ डीज़ होंगे, इंटरेस्ट आ रहा लाखों में, तभी मैं कुछ कर पाऊंगा। नहीं, जो आप में आपके पास है उतने में आप ये काम कर पाओगे। तीसरा जो दान है वो है शासन का। ये जो दान जिसमें होता है वो व्यक्ति क्या करता है, वो रूल करता है। या तो वो पॉलिटिक्स में होगा या वो बहुत बड़े ओहदे पे होगा। मतलब एक ऐसा व्यक्ति, हो सकता है आप भी ये महसूस किए होंगे जब आप स्कूल में थे, कॉलेज में थे, आप कुछ भी खेलो, फुटबॉल खेलो, आ, कुछ भी क्रिकेट खेलो, को आप भले नहीं बोलोगे मुझे कैप्टन बनना है, आपको कैप्टन बना देते। तो अगर आपके अंदर वैसा हुआ है तो आपको पता होना चाहिए कि आपको एक लीडर के तौर पे परमेश्वर ने चुना है। बचपन से सब लोग आपको एज अ लीडर देखते हैं। तो यहाँ पे वो एक क्या है, शासन का एक क्या है, दान है।
चौथा हम देखते हैं दया दिखाना। ये एक दान है। जब हमारे जीवन में किसी व्यक्ति को हम देखते हैं जो दुख से जा रहा है, निराशा से होके जा रहा है, उसका परिवार टूट रहा है, हम वहाँ जाके मिर्च मसाला नहीं लगाएंगे, हम उसके बारे में क्या बोलते हैं गॉसिप नहीं करेंगे, हम उसके चरित्र के ऊपर कमेंट नहीं करेंगे, बल्कि हम उसके साथ जाके रोएंगे। भाई मैं तेरे दर्द को समझता हूँ, बहन मैं तेरे दर्द को समझती हूँ। ये है दया का दान जो पवित्र आत्मा हमें देता है। उसके बाद एक दान है विश्वास। विश्वास का दान जिसमें है वो इंसान का जीवन बहुत अलग है। मतलब आपके पास में हो सकता है एक रुपये, लेकिन अगर आपके अंदर विश्वास का दान है तो आप दस लाख के चीज़ के ऊपर विश्वास से क्लेम कर सकते हो। मतलब आपके पास में बैंक में भी ज़ीरो रुपीज़ होगा और आप बोलोगे यार मेरी परिस्थिति ऐसी है, मैं तो कुछ नहीं कर सकता, कर सकती। लेकिन जिसमें विश्वास का दान है वो विश्वास में बोलेगा वो घर मेरा है। वो हर एक में नहीं रहता हो। जिसमें विश्वास है वो बड़े से बड़े चीज़ को अटेम्प्ट करेगा, हारेगा चलेगा पर वो अटेम्प्ट करेगा, क्योंकि उसका विश्वास उसके अकाउंट स्क्रीन पे दिखाने वाले नंबर नहीं है, सिंगल डिजिट, ज़ीरो डिजिट, लेकिन उसका विश्वास परमेश्वर पे है। तो इसलिए हमें प्रार्थना करना है कि परमेश्वर मेरे विश्वास को बढ़ा, ताकि मैं और बड़े कार्य तेरे लिए कर सकूं। और आखिरी साइन है विवेक। विवेक जो गिफ्ट है वो सच्चाई और बुराई के बीच में क्या करता है, सही चुनने में आपकी मदद करता है। जब आपका दोस्त आपको बोलेगा तू ये क्यों नहीं कर लेता, वही दोस्त बोलेगा तू वो क्यों नहीं कर लेता, आपके पास जब विवेक का दान है, आप दोनों को सुन के बोलोगे दोनों मेरे को गड्ढे में गिराने वाले, मैं यहाँ से निकल जाता। लेकिन अगर आप में विवेक का दान नहीं है, आप वो भी करने की कोशिश करोगे, ये भी करने की कोशिश करोगे, और आपका जीवन दोनों जगह से नष्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने छह दानों को देखा जो सेवा से रिलेटेड है। अगर आपके पास विवेक है तो आप अच्छे से लोगों की सेवा कर सकते हो। सामने वाला इंसान आपको बेवकूफ़ बना रहा है या सामने वाले इंसान की ज़रूरत जेन्युइन है, ये समझने के लिए क्या करना है, आपके पास विवेक होना चाहिए। हर एक इंसान जो रो के आता है डजेंट मीन वो जेन्युइन है।
उसके लिए हमें विवेक चाहिए। आखिर के जो चार चिन्ह है वो है, चार दान है, वो चिन्ह के दान है। चिन्ह के रूप में मसीह में रखा गया है। पहला चमत्कार, चमत्कार और दूसरा चंगाई, ये दोनों में फर्क है। चमत्कार बोले तो अगर एक व्यक्ति विकलांग है, आप उसके लिए प्रेयर करोगे, इमीडिएट वो खड़ा हो जाएगा, उसको बोलते हैं चमत्कार। लेकिन वहीं पे एक व्यक्ति बीमार है, आप जाके उसके लिए प्रेयर करते हो और दो तीन दिन में वो ठीक हो जाता है, उसको बोलते हैं चंगाई। मिरेकल हीलिंग। हीलिंग के एंडिंग में क्या होता है? I N G, heal, I N G, healing मतलब प्रोसेस। जब आपने प्रेयर किया वो बीमारी खत्म हो गई, लेकिन over the period of time धीरे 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 वो बीमारी पूर्ण रूप से ठीक हो गई, तो वो है चंगाई। और तीसरा है अन्य भाषा में बोलना। ये एक दान है। जब हम पवित्र आत्मा से भरते हैं, हम एक अन्य भाषा में बोलते हैं जो एक लिटरल लैंग्वेज है जो हम नहीं समझ पाते, लेकिन परमेश्वर हमें क्या करता है? सिखाता है। और चौथा, अन्य भाषा का व्याख्यान। ये चार जो चिन्ह है, चार जो दान है, ये चिन्ह से रिलेटेड है। अब अन्य भाषा का व्याख्या मतलब जो अन्य भाषा में मैं बोलता हूँ, या जो अन्य भाषा में राहुल बोलता है, या जो अन्य भाषा में मनीष बोलता है, तो जिसके पास ये दान है वो जब उसको सुनेगा इमीडिएटली बता देगा वो क्या बोल रहा है। और ये दान बहुत कम पाया जाता है आज के समय पे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमने देखा बोलने वाले दान, सेवा के दान और चिन्ह के दान। जब हम पहला पतरस चार उसका दस और ग्यारह पढ़ते हैं, पहला पतरस चार दस और ग्यारह वहाँ लिखा है, जिसको जो वरदान मिला है वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुग्रह के भले भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में लगाए। यदि कोई बोले तो ऐसा बोले मानो परमेश्वर का वचन है। यदि कोई सेवा करे तो उस शक्ति से करे जो परमेश्वर देता है, जिससे सब बातों में यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर की महिमा प्रकट हो। महिमा और साम्राज्य युगानुयुग उसी का है। आमीन। तो जिसको जो वरदान मिला है उसको कलीसिया के लिए उपयोग में लाना बहुत ज़रूरी है। आखिर में एक सवाल उठता है कि हम आत्मिक दानों की खोज कैसे करें?
या हमें पवित्र आत्मा मिला है तो हम उसको कैसे बढ़ाएं। आपको एक चीज़ समझना है कि प्रत्येक सच्चे मसीही विश्वासी को मसीह में जब वो परिवर्तित हुआ तब उसे पवित्र आत्मा का दान मिला हुआ है, लेकिन उन उपहारों को उपयोग में लाने की जिम्मेदारी उसकी है। फॉर एग्जाम्पल, आप और मैं जब अगर हम मैं, जैसे हम लोग जिम जाते हैं, तो जब हम जिम जाते हैं तो क्या हम एक्स्ट्रा मसल सिरिंज में निकाल के अपने बॉडी में घुसाते क्या? घुसाते नहीं। मसल है हमारे पास, लेकिन हम जब एक्सरसाइज करते हैं तो वो मसल बिल्ड होता है। वैसे ही आत्मिक दान है। जब हम यीशु मसीह पे विश्वास करते हैं, पूरे दान हमारे अंदर है, लेकिन हम कौन से दान पे ज़्यादा फोकस करते हैं और जो दान आत्मा हमसे उपयोग में लाना चाहता है वो दान क्या होता है, हमारे जीवन में विकसित होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर परमेश्वर आपको भविष्यवाणी में उपयोग करता है तो चंगाई में नहीं करेगा। अगर आपके सामने में कोई बीमार है तो परमेश्वर उसको आपके द्वारा चंगा करेगा। तो कैसे हम पता करेंगे आप में कोई आत्मिक दान है? सबसे पहले आपको मसीही सेवा में व्यस्त होना है। मतलब जब तक आप किसी के पास जाके वचन नहीं सुनाओगे, आपको नहीं समझेगा कि पवित्र आत्मा उसमें काम कर रहा है और वो मसीह को अपना रहा है। घर में बैठे चाय पीते, कॉफ़ी पीते, ये दान आप विकसित नहीं कर सकते। आपको सेवा में उतरना है, आपको प्रचार करना है। जब आप बाहर जाओगे, सेवा करोगे, किसी को आप तंगी मुसीबत में देखोगे, आपके अंदर दया आएगा, तब आपको समझेगा कि कौन-कौन से दान आपके जीवन में कार्य कर रहे हैं। तो पहला मसीह जीवन में क्या करना है, हमें व्यस्त होना है। कुछ ऐसे करने की इच्छा जो पहले से उपलब्ध है, वो क्या करेगा, वो आत-, आपके आत्मिक दानों को बढ़ा सकता है जो आपके पास ऑलरेडी है। तो जब तक आप बोलोगे मेरे अंदर कौन सा दान है, चंगाई का है, मिरेकल का है, मैं भी ऐसे सोचता था। तो मेरे को एक परमेश्वर के दास ने बोला, तेरे को पता करना है तेरे में क्या दान है? मैं बोला हाँ, जाओ हॉस्पिटल, प्रेयर कर, तेरे को दिख जाएगा। तो मैं जाता था विश्वास में हॉस्पिटल, एक के लिए प्रेयर करता था, पूछता था क्या मैं प्रेयर कर सकता हूँ, करता हूँ, दूसरे के लिए, तीसरे के लिए करके जाता था। दूसरे दिन आता था तो वो दस में से तीन गायब।
तो बोलते उनका रिपोर्ट बहुत अच्छा था, वो डिस्चार्ज हो गए। फिर साथ के लिए प्रेयर, नए लोग आए, तो देखते देखते मेरे को समझा कि हाँ, परमेश्वर मेरे को चंगाई के क्षेत्र में उपयोग करना चाहता है। जब कोल्हापुर में एक बार गया, वो वीडियो YOUTUBE में है, मैं प्रेयर करने प्रचार किया, गोदी में एक लड़के को उठा के लेके आए, चल नहीं सकता था। मैंने प्रेयर किया, प्रेयर करने के बाद मैं बाहर चला गया। जब बाहर चला गया तो अंदर एकदम से कोलाहल मच गया, अरे ऐसा ऐसा। मैं बोला क्या हो गया, देखा तो वो चलने लग गया। तो वो है मिरेकल, चमत्कार। तो मुझे पता है परमेश्वर वहाँ भी उपयोग कर सकता है। मीटिंग में किसी के लिए प्रेयर किया, नहीं देख सकते थे, हाथ रखा, प्रेयर किया, वो देखने लगे, नहीं सुन सकते थे सुनने लगे, मिरेकल। तो आप जब तक जाओगे नहीं आपको पता नहीं चलेगा आप में कौन सा दान है। आप जब प्रेयर करोगे नहीं तो आपको नहीं पता चलेगा आप में कौन सा दान है। तो सब इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको पहला स्टेप बाहर निकलना है, लोगों से मिलना है, बात करना है, समझना है, तब आपके अंदर जो दान है वो आपको समझ में आएगा। दूसरा, आपको सोचना है कि आप कौन से दान के प्रति आकर्षित होते हैं। इसमें मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, जब आप आध्यात्मिक दान की खोज करना चाहते हैं तो आपका ये सवाल होना नहीं चाहिए कि आपको क्या लगता है कि दूसरे आपसे क्या उम्मीद करते हैं, और ना ही ये कि अभी वर्तमान में कौन सा दान ट्रेंडिंग पे है या प्रचलन में है। लेकिन असली मुद्दा ये होना चाहिए कि आपको किस दान के लिए आप उपयुक्त हो। ये नहीं सोचना है कि वो दोस्त बोल रहा है यार तू बहुत अच्छा भविष्यवक्ता बनना चाहिए, दोस्त बोल रहे हैं, लोग बोल रहे हैं, वैसा नहीं। और ये नहीं सोचना है कि अभी ट्रेंडिंग में क्या चल रहा है, लोग क्या, अभी ऑल ऑफ अ सडन कल इवेंजलिस्ट था, रात रात में FACEBOOK में चेक करो तो प्रॉफिट हो जाता है, ओवरनाइट उनका ऑफिस चेंज हो जाता है, जो कि नहीं होता। मैं जब सेवकाई की शुरुआत किया, मैं इवेंजलिस्ट करके निकला और आज भी मैं अपने आप को इवेंजलिस्ट ही बोलता हूँ। बाकी ऑफिसेज जो मेरे साथ जुड़े हैं वो मेरी विश्वास योग्यता के साथ जुड़े हैं, क्योंकि मैं इवेंजलिस्ट मैं सच्चाई से खराई से चला, दान मिलते गए। जब मैं सेवकाई करने गया तब मेरे पास भविष्यवाणी का दान नहीं था, लेकिन जब मैं विश्वास योग्यता के साथ एक दान में सक्षम हुआ, परमेश्वर ने और दान देता गया। तो ये समझना है कि आप कौन से दान के प्रति आकर्षित होते हैं। लेकिन इन सब में क्या होता है, आपका बैकग्राउंड मैटर करता है। मतलब आपकी विशेषताएं, आप कौन से बैकग्राउंड से आते हैं, आपकी सोच, हर एक चीज़ डिटरमाइन करेगा आपको कौन सा दान मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर विजडम का दान है और आपके पास विजडम है ही नहीं, तो आप कैसे करोगे? वो कैसे आएगा? जब आप सीखोगे, जब आप किताबों को पढ़ोगे, जब आप आर्टिकल्स पढ़ोगे, किताबों को अध्ययन करोगे, तब आपके पास में वो विजडम आएगा। तो जितना ज़्यादा आप ये अपना इनपुट डालोगे, उतना ज़्यादा आपको परमेश्वर उपयोग में ला पाएगा। पतरस यीशु मसीह के साथ ज़्यादा था, लेकिन पौलुस कम था। लेकिन पतरस को जितना यूज़ किया उससे कहीं ज़्यादा पौलुस को यूज़ किया, क्योंकि पौलुस को पांच लैंग्वेजेस आते थे। पतरस क्या था? मछुआरा था, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया परमेश्वर। तो जितना ज़्यादा आप अपने आप को तैयार करोगे, उतना ज़्यादा परमेश्वर आपको उपयोग में ला सकता है। तीसरा, कि आपको अपने आप को जांचना है कि कौन सा दान आपको खुशी देता है। अगर आप बोलोगे मेरे को मैं प्रार्थना करना चाहता हूँ, ये दान है मेरे में, प्रार्थना का दान है, मैं तो इंटरसेसर हूँ, और जैसे बैठ जाते हैं तो धीरे धीरे पैर पसार के सो जाते हैं, तो आप इंटरसेसर नहीं हो सकते। जो पवित्र आत्मा का जो दान आपको मिलेगा वो करने में आप आनंदित होंगे, आप प्रसन्न होंगे। अगर आपको सुसमाचार सुनाने का दान है तब आप क्या करोगे? आप सुबह से शाम तक भी सुसमाचार सुना लिए, आप बोलोगे अरे आधा घंटा और किसी को बता देता हूँ। आपको खुशी होगी, आपको उसके बारे में एक शांति रहेगी, एक आंतरिक शांति रहेगी कि जो मैं कर रहा हूँ वो अच्छा है, जो मैं कर रहा हूँ वो बेहतर है। तो ऐसे आपको पता चलेगा कि आपका दान क्या है। चौथा, जब आप मसीह जीवन में हैं तो आपको देखना है कि दूसरे आपके बारे में क्या बोलते हैं, क्योंकि बहुत बार हम हमारे दान को नहीं समझ पाते, लेकिन सामने वाला हमारे दान को देखता है। जैसे कुछ कुछ लोग हैं, जब वो चलते हैं, बात करते हैं, लोग बोलते हैं ये तो बड़े होके पास्टर ही बनेगा, या कुछ लोग बोलते हैं ये तो बड़े होके सेवकाई करेगा, ये तो डॉक्टर बनेगा, दिखता है। तो जब आप मसीह जीवन में चलते हैं तब आपको ये सोचना है कि सुनना है कि लोग आपके बारे में क्या बोलते हैं, क्योंकि बहुत बार जैसे बलाम से गधे ने बात किया, आपसे भी परमेश्वर किसी व्यक्ति से बात कर सकता है।
हमेशा अटेंटिव रहना कि आपके बारे में लोग क्या बोलते हैं। इसका मतलब ये नहीं है वो जो बोलेंगे वो आपको बनना है, लेकिन ये आपको हेल्प करेगा आपके आत्मिक दानों को समझने के लिए। तो ये कुछ चीज़ें थी, बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी टाइम ख़त्म हो गया। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझ में आएगा कि आपको आत्मिक दान के बारे में आपको कैसे चलना है। आखिर में एक वचन पढ़ के क्लोज करेंगे, फर्स्ट कुरिन्थियंस 12:31, पहला कुरिन्थियों 12:31। क्या सब अनुवाद करते हैं? तुम बड़े से बड़े वरदानों की धुन में रहो, परंतु मैं तुम्हें और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूं। इंग्लिश में लिखा है covet earnestly the best gifts. Covet का मतलब क्या होता है? लालच करना। बाइबल सिर्फ एक ही जगह लालच करने को सिखाता है, वो है वरदानों के विषय में। अगर आप किसी के घर के बारे में सोचते हो, काश ये घर मेरा होता, गलत है। काश वो पति मेरा होता, गलत है। काश वो पत्नी मेरी होती, गलत है। लेकिन बाइबल सिर्फ एक ही जगह बोलता है कवेट करो, वो है दानों के बारे में। आपके अंदर में वो इच्छा होनी चाहिए कि मेरे द्वारा भी परमेश्वर किसी को चंगा करे, मेरे द्वारा भी किसी को परमेश्वर छुटकारा दे, मैं भी भविष्यवाणी करूं, मैं भी अन्य भाषा में बोलूं, मेरे अंदर से भी पवित्र गाने निकले। इसीलिए हमें क्या करना है? कवेट करना है। मुझे चाहिए, मुझे वो दान चाहिए। वो करने के लिए बाइबल आपको अनुमति देता है। तो जब आप देखते हो कोई व्यक्ति आत्मा में है और आगे है, आप कवेट कर सकते हो कि मुझे वैसा दान में आगे बढ़ना है। आइए हम प्रार्थना करें। प्रेमी परमेश्वर, आपके सन्मुख में शाम के समय आते हैं। कुछ समय प्रभु जी आपके वचन से सुनने के लिए, सीखने के लिए, पवित्र आत्मा के दानों के बारे में समझने के लिए आपने मदद किया, धन्यवाद देते प्रभु जी। होने दे प्रभु जी जो वचन सुना गया प्रभु जी, प्रभु जी उसको आपके लहू के बारे में डालते, दूतों का पैरा बनाए रखिए, कोई भी शैतान प्रभु जी उस वचन को चुराने ना पाए प्रभु जी। और ये वचन प्रभु जी हर एक के जीवन में कार्य करने पाए और प्रभु जी एक अद्भुत कार्य हर एक के जीवन में होने पाए प्रभु जी। दुष्ट के कोई भी चाल और कार्य प्रबल ना होने पाए प्रभु जी। ऐसा आप कर रहे, धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। छोटी सी विनती आपके बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुन और कबूल कर। आमीन, आमीन।